सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल infotechhemu में। तो आज फिर एक टेक्नोलॉजी से भरी वीडियो। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ बेसिकली उन लोगों के लिए ये वीडियो है जो न्यू यूजर्स हैं laptop के और जो न्यू कॉमर्स हैं, laptop चलाना सीखे हैं बेसिकली। तो आज हम बात करने वाले हैं कि जो हमारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट आपसे कोई डाउनलोड हो जाता है, ठीक है, या आपसे कोई इंस्टॉल हो जाता है, या कोई software आपका वर्क नहीं करता, तो हमें क्या करना चाहिए बेसिकली। तो uninstall कहाँ से करते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, और सेकंड जो आपका software ठीक से काम नहीं कर रहा उसको रिपेयर कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस मैं हूँ आज अपने सिस्टम पे, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आ, आप सब सर्च कीजिएगा कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल हमारा आ, दिया रहता है laptop में, आप सर्च कीजिए कंट्रोल पैनल। जैसे कि मैंने फ्रंट पे लगा रखा है, ऐसे आप अपने डिस्प्ले फ्रंट पे लगा लीजिए, क्योंकि कंट्रोल पैनल से बहुत आपके laptop की सारी चीज़ें कंट्रोल होती हैं, ठीक है। बेसिकली एक सेटिंग ऐप जैसा हमारा फ़ोन में सेटिंग होती है ना, ऐसी कंट्रोल पैनल laptop में होता है, आपके डेस्कटॉप में होता है, ठीक है गाइस। कंट्रोल पैनल हम ओपन करते हैं, ठीक है, और जैसे हम कंट्रोल पैनल ओपन करते हैं हमारे पास बहुत सारे सिस्टम्स, हमारे साथ बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं खुल के, जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स हो गया है ना, ऑटो प्ले हो गया, backup and reset, colour management, ठीक है, credential manager, date and time भी आप यहाँ से फिक्स कर सकते हैं, डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम हो गया, device manager, device and printers जो कि आउटसाइड प्रिंटर हम यूज़ करते हैं, ठीक है, file explorer, file history, fonts including, ठीक है, इंटरनेट ऑप्शन भी यहाँ से सिलेक्ट होता है, पावर का आ गया, माउस का आ गया, ठीक है, और आपका एनवीडिया कंट्रोल, जैसे कि मेरे में एनवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड है, ठीक है, नेटवर्क एंड शेयरिंग, नेटवर्क का यहाँ से कंट्रोल होता है। अब आपको एक फीचर्स दिखता है इसमें, प्रोग्राम एंड फीचर्स, ठीक है, जो आपका एक ये जो ऑप्शन है ना प्रोग्राम एंड फीचर्स, इसमें आप एंटर करिएगा, ठीक है। जैसे आप इसमें एंटर करते हैं ना, जितने आपने आउटसाइड software आपके इंस्टॉल हुए हैं, ठीक है, आउटसाइड जो भी होंगे, मोस्ट सारे आउटसाइड होते हैं आपके जो आपने इंस्टॉल किए हुए हैं। जैसे कि अभी तो मैंने बहुत सारी चीज़ें की हैं, देखिए आपको देख सकते हैं एप्पल का software किया है, बैंडीकैम किया है मैंने, ठीक है, मैजिक मिक्स है, आईट्यून्स है, ठीक है, गूगल क्रोम है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट एज है, ये ये आउटसाइड ही software होते हैं आपके, ठीक है। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट टीम हो गया, आपका बीएलसी मीडिया प्लेयर हो गया, ठीक है, ये है आउटसाइड software. अब सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि कोई भी software हमारा अच्छे से काम नहीं कर रहा है, उस केस में हमें क्या करना चाहिए। तो बेसिकली उस केस में हम ना रिपेयर करते हैं अपने software को। आ, अब जैसे हम बात करते हैं, सपोज कीजिए मेरा जो software है व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप मेरा अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो हमें क्या करना है, व्हाट्सएप पे क्लिक करना है, ठीक है, एक बार ओनली। उसके बाद हमें अपने laptop या माउस की, ठीक है ना, राइट क्लिक दबानी है। राइट क्लिक दबा के यहाँ पे एक आपको ऑप्शन आ रहा है uninstall, ठीक है। यहाँ पे रिपेयर का ऑप्शन इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि ये जो आउटसाइड ऐप है उसको मैं अभी यूज़ ही नहीं कर रहा हूँ। जो आपका यूजिंग में ऐप रहता है ना उसको आप रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। जो कि आपका होता आउटसाइड से आप डाउनलोड करते हैं लेकिन वो इनबिल्ट माना जाता है। जैसे कि अब हम उठा लेते हैं गूगल क्रोम को ले लीजिए, ठीक है। आपका गूगल क्रोम हो गया, या फिर आप ले लीजिए, यहाँ पे हम बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम को ले लीजिए, ठीक है, ठीक है, या आप इंटेल को ले लीजिए, आप एप्पल, कोई भी एक ऐसा उठा के देख लीजिए, और ठीक है जो आप सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, जैसे हम ले लेते हैं एक बेंजोर, ये ले लेते हैं कुछ, ठीक है। इसमें आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे बेंजोर में, ठीक है, क्योंकि ये है काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं किया है मैंने, और जो आप काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं करेंगे उस पर भी ये ऑप्शन दिखा। और एक चीज़ याद रखिए दोस्त, किसी किसी software पे ही आपको ये ऑप्शन दिखता है, ज़रूरी नहीं है सारे आपके software पे ये ऑप्शन दिखे रिपेयर का, ठीक है। रिपेयर वही होता है जिसके अंदर फैसिलिटी होती है रिपेयर होने की, जिसको इनबिल्ट ऑप्शन रिपेयर का दिया जाता है, जिसमें कोई अंदर टेक्निकल, ज़्यादा ही टेक्निकल टर्म होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम रिपेयर पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये काम नहीं करता है अच्छे से, इसको रिपेयर कर लेते हैं। अब प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल, ठीक है, अभी ये इंस्टॉल हो रहा है, मीन्स अब ये इंस्टॉल होगा, ठीक है। इंस्टॉल कर लेते हैं एक बार इसको, ठीक है, इंस्टॉल होगा, ठीक है। गैदरिंग इंफॉर्मेशन, इंस्टॉल चलने दीजिए कुछ देर, आपका टाइम रिमेनिंग बीस, चार सेकंड, थ्री सेकंड, ये हो गया इंस्टॉल, ठीक। अभी ये इंस्टॉल हुआ, ठीक है। अब ये जैसे इंस्टॉल हुआ ओपन होगा। अब यहाँ से जैसे हमने रिपेयर पर क्लिक करते हैं ना, तो ओवरऑल अब ये नया स्टार्ट होगा, और जब ये नया स्टार्ट होगा ना रिपेयर होने के बाद, तो शुरू से स्टार्ट होगा और सारी फैसिलिटी होगी, ठीक है। अब वो सपोज कीजिए अब ये है magic PC check and tuning, ठीक है, मतलब म्यूजिक का software है, हमें इसको नहीं रखना है, वाइल डिफ़ॉल्ट ये गलती से इंस्टॉल हो गया। uninstall करने का एक ऑप्शन आता है, जैसे ही आप अपने माउस को क्लिक करते हैं, राइट क्लिक, ठीक है, uninstall का ऑप्शन आता है। और ये वीडियो उनके लिए जो नए लोग हैं, गलती से कोई भी software इंस्टॉल कर लेते हैं फिर uninstall नहीं होता है, ठीक है, तो उनको क्या करना है, कंट्रोल पैनल सर्च करना है, कंट्रोल पैनल पे क्लिक करके प्रोग्राम एंड फीचर्स पे क्लिक करना है, वहाँ से प्रोग्राम एंड फीचर्स आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सिस्टम में, सिस्टम यहाँ पे आपको पहुँचा देगा, ठीक है। अब मैं जैसे कि एक समझ लीजिए कोई कोई भी software हो गया, जैसे कि मैं अभी टेलीग्राम यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, टेलीग्राम को मुझे uninstall करना है, uninstall पे क्लिक करेंगे, ठीक है।
जैसे हम माउस के लेफ्ट साइड दबा uninstall पे क्लिक करा, हम यस कर देंगे, क्योंकि मुझे इसको नहीं रखना है, कोई यूज़ का नहीं है मेरे। और ये रैम घेर रहा है, ये देखिए आपका सक्सेसफुली रिमूव हो गया, मतलब uninstall हो गया, पूरे laptop से ही आपका गायब हो गया, ठीक है। ऐसे आपको जैसे टाइपिंग मास्टर है, अभी इसको uninstall करना है because this I am not using typing master ना राइट नाउ, कोई ऐसा यूज़ है नहीं मेरा। uninstall पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये जो software है एक इनबिल्ट का काम करता है, मतलब ये मैंने यूज़ किया हुआ है काफ़ी टाइम ना, तो ये एक इनबिल्ट का काम करता है गाइस, ठीक है। इनबिल्ट मीन्स कि जो आप काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं, जो काफ़ी टाइम आप यूज़ कर चुके हैं, जो आपके में एक अच्छा आ, काम का है, उसमें इस तरीके का ऑप्शन आता है uninstall करने के लिए, क्योंकि पहले से बहुत सारी प्रोग्रामिंग फाइल्स ओपन रहती हैं, प्रोसेसिंग में फाइल्स ओपन रहती हैं। यस कर देंगे। जैसे हम इसको यस करते हैं ना, यहाँ पे एक देखिए, are you sure to want to complete remove typing master and all components of all components, मतलब इसके जो कंपोनेंट्स हैं जो अंदर इसके काम कर रहे हैं ना, अलग अलग डिफरेंट आपके फॉन्ट्स हो गए, डिफरेंट आपके लेआउट्स हो गए इसमें ना, वो यस कर देंगे। यहाँ पे जैसे हम यस करते हैं ना, अब आपका uninstall होने लगेगा ये, ठीक है, uninstall होने लगेगा। अब ये प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। तो इस तरीके से होता है कोई भी आपका software जो बाय डिफ़ॉल्ट गलती से हो गया, आप uninstall करना चाहते हैं, आपका laptop ज़्यादा हैंग कर रहा है, तो इस इस तरीके से आप इसको uninstall कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आप typing master was successfully remove from computer, देखिए यूज़ नहीं था, रिमूव हो गया, रैम खाली हो जाएगी, आपका laptop हैंग नहीं मारेगा। बेसिकली ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ये है इंटेल कोर आई थ्री का जनरेशन, वो भी एच पी का laptop है आपका, ठीक है, और जिसमें एनवीडिया जीफोर्स का ग्राफिक कार्ड भी है। बट फिर भी कभी-कभी होता है ना हैंग करने लगते हैं, जैसे आपकी ज़्यादा, ये फोर जी बी रैम है और रैम आपकी भरने लगती है, सॉफ्टवेयर्स बहुत सारे काफ़ी बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स होते हैं, प्रोग्रामिंग फाइल्स उनकी बड़ी होती हैं, ठीक है। तो ओवरऑल ये जो हमारा कॉन्सेप्ट था, एक बार शुरू से समझा देता हूँ। ये था आज के वीडियो का जो मैंने टॉपिक रखा है वो है how to uninstall and repair softwares of laptops, ठीक है ना। तो सबसे पहले कंट्रोल पैनल में जाइए, कंट्रोल पैनल में जाने के बाद प्रोग्राम्स एंड फीचर सेलेक्ट कीजिए और डायरेक्ट आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करिए, यहाँ पे आपको uninstall दिख रहा होगा, ठीक है, चेंज दिख रहा होगा, रिपेयर दिख रहा होगा। हाँ, चेंज का मैं बता देता हूँ, तीन चीज़ें वैसे आती हैं, uninstall, चेंज, रिपेयर। मेन हमारे जो काम की है वो आपके uninstall और रिपेयर ही है, ठीक है। ऑलवेज रिमेंबर, दो ही चीज़ें काम आएंगी। software काम नहीं कर रहा, आइए इस प्रोग्राम फीचर्स पे आके यहाँ पे रिपेयर कर लीजिए, शुरू से स्टार्ट हो जाएगा, वरना यूज़ का नहीं है तो uninstall कर दीजिए, ठीक है।
सो गाइस, ये आज की वीडियो थी, आपको कैसी लगी ये इन्फॉर्मेशन कमेंट करके बताइए। कोई और आपको laptop से लेकर क्वारी है कमेंट करके पूछ लीजिए। वीडियो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स को जो प्रॉब्लम फेस करते हैं कि उनका software कोई गलती से डाउनलोड हो गया और वो uninstall नहीं हो रहा या रिपेयर अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो उसको क्या करें, ठीक है ना, रिपेयर कैसे करें। तो ये वीडियो उनको शेयर कीजिए और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें ऐसी टेक अनबॉक्सिंग रिव्यू से भरी वीडियोस के लिए। So thank you so much guys, फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट आपको टेक्नोलॉजी से भरी वीडियो, अनबॉक्सिंग और रिव्यू से भरी वीडियोस, ठीक है गाइस। तो ऐसी सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much.